तो आज के पहला question है कि भाद की पर्च वर्षी योजनाव को अंति मंजूरी कौन परदान करता है तो आपके सामने चार option है राष्ट्रिय विकास परिशाल या इंडिसी या बित मंत्राल या निती आयोग या भाद का राष्ट्पती निती आयोग की बात करें तो थोड़ा सा मैं यहां पर अपको बतादू कि निती आयोग 2015 से कम कर रह ceux थले ठीक है पहले योजना आयोग काम करती हुआइ तो बेम की या है एक पार्ट वैए एक वीडियो और यहां पर मैं आपको बताना कि लूट्सवरिशत्य यहां से साहरे से ठीक है तो उसक्त्त वीडियो में पंच वर्षी योजना कब सुरू हुई थी तो मैं इसका एंसर बता देता हूं। इसमें थोड़ा आपको नहीं दीख रहा है इसलिए मैं इसका एंसर बता देता हूं। तो भाग की प्रथम पंची वर्षिय योजना जो शुरू हुए थी कब हुए थी उनिश्व एकाउंट में हुए थी आप देखेंगे कि प्रथम पंची वर्षिय योजना का प्रमुख लक्ष क्या था उधो का विकास कृषिक बुनियारे धांक्चो का विकास या बंदर गाहों का विकास तो आपके सामने चार उप्शन हैं उम्मीद करते हैं आपने एंसर देडिया होगा तो मैं इस question के answer करता इसका पिकास चलते हैं नेक्ट कोशन क्यों तो नेक्स्ट यहां पर कि किस पंच वर्षियों इजना के दौरान भारत ने गरीवी हटाओ का नारा दिया था यहां पर देख लिएगा जितने भी किस पंच वर्षियों प्रन भात ने गरीवी हटाओ का नारा दिया था पहली दूसरी तीसरी याँ चोथी तो इसका आइच्ट कोश्ट क्यों तो नेक्स्ट कोश्ट यहां आपके स्क्रीन पर यहां रहा है कि भात में योजना आवकास का गोसित किया गया था तिसरी पंचोर्षी योजना के बाद, चोथी पंचोर्षी योजना के बाद, पांचुवी पंचोर्षी योजना के बाद या छटीक पंचोर्षी योजना के बाद वार्षी के योजनाय लागु की गई थी आपको बताना कि कब से कब जो है तीन वार्षी के योजनाय यहां पर शुरू की गई थी राण रखिए का इसका राजियों के मुखमंत्री या अप्षन नमर डी हो जाएगा योजनाय यहां पर देखेंगे कि भाद में पहली पंच वर स्योजना कप सुरू की गई थी तो कोशियन अभी रिपीट हुआ है तो इसका राई टेंसर क्या हो जाएगा एक अपर उनिस्वे एकाउंट को उ तो आपको जो है option के according जहां जो मिली आपको यही करना अगर 1951 option मेरा है तो 1912 होगा तो आपको 1912 यहाँ पर ठीक है चलिए यहाँ पर एक मिलेट फ्रेंस यहाँ पर 1952 होगा है अधिक बल्किस पर दिया गया था क्रीशी पर दिया गया था दुष्ट्रा कोर्शन है कि किस पंच्वर्शी रोजना विकास कि अधाई थी तो इसका राइट एंसर क्या हो जाए का फ्रेंस option नंबर यहाँ पर हो जाएगा D यानि कि मन्ना नरायन ठीक है मन्ना नरायन मौडर पर अधाई थी ठीक है चलते है next question की ओर तो next question है यहाँ पर कि राष्ट्रिय विकास परिशत का गठन कप किया गया था तो आपके सामने चार ओप्सन है जब करखाने लगाया गया थे इसमें जो है डावल के राष्ट भिलाई और दुर्दापूर सभी में जो है लगाया गया थे option नंबर D हो जाएगा ठीक है द्याँ रखेगा चलते है next question की ओर और यह सभी पच्छिम बंगाल में पढ़ते हैं अर्याकि भात में रोजन आवक में 1966 में सुख्य होने के बाद जो है यहां पर आवकास था ठीक है योजना आवकास का कल था और important question है अगला कि गरीबी हटाओ तथा आत्म निर्भत्ता की प्राप्ति किस योजना का मुख उधर के निराज किया गया था तो अभी मैंने आपको बताया कि यह जो है पंच्वर्षी योजना में किया गया था अगला कि 10 फी पंच्वर्षी योजना की अंतरगत कितने प्रतिसत वास्तिक विकास दर निराज किया था तो इसका राइट एंसर हो जाएगा option नमसी यानि की 8% ठीक है चलते है next question को तो next है यहां पर कि बढ़ावी पंच्वर्षी योजना की उधिक क्या है आपको बताना है तो इसका एंसर हो जाएगा अभी जो हे 12 से 17 वे बढ़ावी पंच्वर्षी योजना की अगल्या है कि बावी पंच्वर्षी योजनामें कितने पर्तित सर्थ वार्षिक बिर्धी द्र निधायत करने का परस्ताव रएक संव ब् तो इसके राइट एंसर हो जाएगा फ्रेंस मैंने आपको वीडियो के शुरू में भी बताया था कि योजना आयोग के जगर प्राब जो है नीती आयोग काम कर रही थी अब आपको यहाँ पर कमेंट करके बताना है कि योजना आयोग के अस्थापना कब हुई थी ठीक है मैं क्या को आपको पहले ही करा चुका हुँ ठीक है यहां पर पर नेक्स्ट कोशन की बड़ा होई पंच्वर सी रोजना का मुख कुदेश क्या है शॉमावेसी बिकाश और गडवी निवन निकरन या समावेसी जाए खार निये विकाश या 3 अस्थर धार्नी यें ज्यादा समा को लागू करने से या पंचवर्षी योजनाओं के अनुमोदन करने से या भाद में मुख विकास योजनाओं के अनुमोदन और मुल्याकन से या समुदाइक विकास काज्ट्रम को लागू करने से तो इसका राइटेंस हो जाएगा अप्शन नंबर सी या पर भाद में मुख विकास योजनाओं के अनुमोदन और मुल्याकन से नेक्स्ट कॉर्शन देखेंगे आपकी भाद में पंचवर्षी योजनाओं को सुईकार करने का अंतिमाधिकार किसका है नितियायोक का राश्ट्रिय विकास परिशत का संखिय मं अंच होगी अगला है यानि चालमंति यहां पर देखेंगे विकास आमंतिर सरस्थ जो होता है जो की प्रधा मंत्रिवह नामिर नामीत होते है यह पर। यहां पर नितियायोक को ओड़ने के लिए क्योंकि कि मैं हर एक option यहां पर पढ़के नहीं बताऊंगा बीटों बहुत ही लंबी हो जाएगी तो इसका right answer हो जाएगा यहां पर option number C यानि की राज अस्तर पर योजनाव बनाने के तंत्र को विक्सित करना चलते है next question की ओर तो next question देखें कि भात का सबसे अधिक संगाठित उधोग कौन सा है वस्त उधोग चीनी उधोग इसपात उधोग यहनमी से कोई नहीं तो इसका right answer हो जाएगा option number A यानि की वस्त अगला की भात में सूति वस्त्रोग की रधानी किसे काहा जाता है कानपूर मुंबई अहमदाबाद या कोईंबटूर तो इसका right answer हो जाएगा option number B यानि की मुंबई को भात में सूति वस्त्रोग की रधानी किसका करते हैं मुंबई को काते हैं अगला के उत्तर भात कर कानपुर को अहमदाबाद को मुंबल को इन में से कोई नहीं तो इसका राइटेंस रहो जाएगा option number 3 याने की अहमदाबाद को पूर्व का जो बोश्टन किसे करते हैं अहमदाबाद को करते हैं नेक्स्ट क्रेशन देखेंगे की कुच्छे रेसम की उतपादımızı में भाद का उस्थान क्या है प्रथम दूसरा तीसरा लगिबिधर चाइनस थान chapter मैं उसकी बात कर लेता हूं तो वह चाइना है कौन है चाइना है प्रोसीदेश चलते हैं नेक्स्ट कुर्चन के और तो भात में स्रवाधिक रेश्रम का उत्पादम कि श्राज में होता है तो इसका अप्सट भी हो जाएगा करणाटक में हो जाएगा अगला कि टाटा आइड अरिश्टील कंपणी के अस्तपना का गई थी 1905 में, 1986 में, 1907 में, 1902 में यह important question इसको आप देख ली जागा एक वाइगा तो तो इसका राइट अप्सन हो जाएगा, कन हो जाएगा नेक्स्ट कुर्शन आप देखेंगे कि भिलाइ इस पात संज्यत के अस्तापना किस देश की साहता से की गई थी तो इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा ओप्सन नमबर यहां पर हो जाएगा भी यानि की रूश की साहता से की गई थी चलते हैं नेक्स्ट कोर्शन की ओ तो बुकार इस पार सनयत के अस्थापना जो है किस राज में की गई थी भिहार पछिम मंगाल उत्रपरेंश जाहरखन तो इसका राइट एंसर का हो जाएगा ओप्सन नमबर टी हो जाएगा यानि की जाहरखन में किया गया था चलते हैं नेक्स्ट कोर्शन को तो नेक्स्ट देखेंगी कि दुरगापूर इसपार संद्रत के अस्थापना किस डेस्ट के साहता से की तो इसका राइट एंसर हो जाएगा option number A यानी की 118 181 में अगला question है कि नेपा नगर में स्थित कौन है तो आपको इसका answer खुजना तो इसका answer हो जाएका option number B यानी की कागच कर खाना नेपार नगर में कौन है कागच कर खाना है अगला कि भात मेरा आसानिक हाद का प्रतम कर खाना की श्राज में स्ताफित किया गया था तो इसका राइट एंसर हो जाएगा option number D यानि की तामिल लाइडू में ठीक है चलता है next question को तो अगला है निमलीखित में से केंद्र सरकार दोरा लगाया जाने वाले कर कौन है शीमा सुल्क, आयकर, नीग option है कि निमलीखित प्रत्यक्ष कड़ों में से किस कर से सरकार को अधिकतम आय की प्राप्ति होती है नीगम कर से आय कर से संपत्ति कर से या दान कर से तो राइट एंसर हो जाएगा नीगम कर से सरकार को है अधिक आय होती है अगला है कि निमलीखित में से कौन सा एक राज सर लागू किया गया था जुलाई 2017 में लागू किया गया था अगला प्रेश्टन देखेंगे आप यहां पर मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हो ताकि आप यहां पर देख पाएंगे निम्स में से कौन सा जीएश्टी प्रणाली के अंतरगर सामिल नहीं है श्राब प्रेट प्रोडियम जो है जीएश्टी के अंतरगर सामिल नहीं होड़ा ठीक अप्शन नबर सी हो गया यहां पर नेक्स्ट कोश्टन देखेंगे आप यहां पर कि वस्तु एंसेवा कर जीएश्टी के अंतरगर स्रवाधिक दर्ध कितनी रखी गई है तो इसका राइट एंसर हो ज यह ठीक है कि क्या होगा 18 परसेंट होगा अगला प्रसेंट देखेंगे आप भातियों के द्वारा भातियों द्वारा शिमित देवताओ देताओ वाला संचाइब पहला बैंक कौन था अवद कॉमेर्शियर बैंक पंजाब नेशनल बैंक रिजॉर्ब बैंक आइसी आइसी तो फिर यह था आज का 50 most important question जो मैंने आपको करा दिया है फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं ऐसा ही question लेकि आऊँगा तब तक वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को subscribe कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ अगले वीडियो में धन्यवाद